मैंने कई लोगों को देखा एकि वो विंडो रोल डाउन करके और सारी चीजे बाहर फिक देड़ी आया एसा मत कर तो देखो नेचर हमें बहुत सारी चीजे सखाती है बहुत सारी चीजे देती है बट हम इन रिटर्ण नेचर को क्या दे रहे हैं भी हमें देखना पड़े वेलकम बैक एवरिवन मैं हूं अंकुर दिवेदी आज ही जो वीडियो है वो एक यूनिक टॉपिक पे है तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कोई भी आप नई कार पर्चेस करते हो तो क्या-क्या एक्सेसरीज हैं जो आपको अपनी कार में फिट करवाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है तो चलिए अंदर चलके बात करते हैं जो भी एक्सेसरीज मैंने अपनी कार में फिट करवाई है जैसे आपको पता ही है मेरी वीडियो शॉट एंड क्लियर होती है जो भी इंफ तो रूम वाले होते हैं वो आपको मट फ्लैप लगा करके देते हैं just in case वो आपको यह प्रोवाइड नहीं करवा रहे हैं तो आप उनको इस चीज के बारे में पूछ सकते हैं और यह बहुत ज्यादा essential accessory हो जाती है यह तो एक गार का पार्ट ही है accessory भी मैं नहीं बोलूगा इसको तो आप यह चीज जरूर नोटिस करो कि आपको मट फ्लैप प्रोवाइड करके दे रहे हैं कि नहीं और अगर वो लोग यह प्रोवाइड नहीं करते तो आपको under 2000 यह चीज़ें मट फ्लैप जो हो कि आप मट फ्लैप को जरूर लगवालो अपनी काजी में जो second accessory होती है किसी भी कार में वो सबसे पहले तो आ जाती है कि मैटिंग के बारे में तो हमारी कार में तो जैसी यह शोरों के थ्रूई मैट दिये हुए थे उसके बाद भी हम लोगों ने इसमें फ्लोरिंग लिए के जो इसले हो जाता है क्योंकि आपकी कार कार्पेट होता है वह को और जाती है की अगर उसमें पानी गिरिया यह कुछ समाना है कार में बैठ करकर खा रहे हो पी रहे हो वो गिड़ जाता है तो एक time के बाद एक point of time के बाद वो smell करने लगता है उन सब चीजों से अपनी car को बचाने के लिए flooring एक बहुत essential मैं कहूंगा accessory हो जाती है जो आपको अपनी car में बिलकुल लगवा लेनी चाहिए सबसे पहले चीज आपको यह होती है mud flap अपने लगवा लिए उसके बाद flooring आती है flooring के बाद mats का होना car में बहुत ज़्यादा जरूरी है बट एक चीज़ और मैं आप एड-on करना चाहूंगा यह जो mats हम लोग को मिले है company के तरफ से यह flooring के बाद से यह दिक्कत हो रही है कि यह slip हो करके आगे चले जाता है जिस वज़े से pedals को operate करने में थोड़ा बहुत इशू आ रहा है तो आपको यह ensure करना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि जो आप mattings लगा रहे हो वो slip ना करे आप 70 mats के साथ जाओ इन फ्यूचर मैं भी उसको बहुत जल्दी लगवाने वालों अपने गाड़ी में क्योंकि वह slip नहीं होंगे and safety concern आपको फिर नहीं रहेगा मतलब आप ensure हो जाओगे कि कोई दिक्कत वाली बात नहीं अभी क्या होता है mat flooring होने के बाद यह जो mats ही है आगे slip हो जाते हैं तो थोड़ा सा na pedals को operate करने में कई बार दिक्कत देते हैं and जो next चीज होती है यह दोनों चीज तो आपको showroom सही मिल जाएगी जो next चीज होती है वो है यह और यह है आपका dash cam यह आपको मैं इतना main cube हो रहा हूं यह यहां पर आप देख सकते हो rear वाला भी rear का आप लगाओ या मत लगाओ but at least आपको front का dash cam आपकी गाड़ी में होना बहुत ज्यादा जरूरी है आज के time पे क्योंकि इंडिया में आप जैसे देख सकते हो यार बहुत rash drive करते हैं लोग एंड एक तरीके से यह चीज प्राइमरी आपकी concern में रहना चाहिए कि आपको आपकी गाड़ी में एक dash cam लगवाना है सबसे पहला चीज तो आप यह करो कि एक dash cam purchase करके लगवा लो तो अब तक हो गई तीन चीज और उसके बाद जो मैंने अपनी कार में लगाया है वो है यह circular glass जो आपको दिख रहा है यह आपने पढ़ा होगा made be 10th 11th में आपने यह चीज पढ़ी होगी concave and convex lens का तो यह convex lens kind of है और इसमें आपको अपनी गाड़ी का almost पूरा area cover हो जाता है अच्छे से मतलब आपको किसी जो कोई भी end होता है कार का वो आपको ऐसा नहीं होगा जो visible ना हो तो यह चीज आप मैं recommend करूंगा आप इसको लगवा लो ताकि आपको clear vision मिलता रहे क्योंकि इस बड़े वाले glass में एक area होता है एक spot होता है जिसको blind spot बोला जाता है जिस point पे आप आपकी पीछे over tick करने वा कार में लगी हुई है तो यह तो कुछ थे essential चीज और जो मैंने add-on करवाया हमारी altros में वह है यह armrest it's an xt model जैसे आपको मैं बता दूँ एक जेड में आपको armrest मिल जाता company fitted but इसमें नहीं था तो यह अराम से आपको मिल गया था 700 रुपीज में here in राइपूर यह काम का feature य एंड बहुत जल्द इसको लगवा लिया तो यह लकडी का होता है कोई दिक्कत वाली बात इसमें आपको in future नहीं आने वाली है बस यह fix हो जाता है एंड यह easily removable भी है आप इसको अराम से अटा करके रख भी सकते हो अगर आपको दिक्कत होती है तो यहाँ पर आपका handbrake अल लग सकते हो यह बहुत friendly है काफी अच्छी चीज है तो यह हो गई एंड जो next चीज आती है वह आती है आपकी seat covers सीट कवर होना क्यों जरूरी है यार यह तो essential चीज होती है सबको पता है सीट कवर लगवा लो ताकि आपकी जो फैबरिक की seat है या it made भी वह अगर leatherate seat आपको मिल रही है company के तरफ से तब no doubt कोई जरूरत ने आपको कुछ लगवाने की बट अगर आपकी फैबरिक की seat से जै रहती है हमारे seats में उनको लगा करके जादे दिन तक मत रखो क्योंकि वह health के लिए उना अच्छा नहीं है तो और next चीज जो काफी लोग मुझे Instagram पर DM कर रहे थे कि आपका steering cover कहा से लगवाए आपने वह मतलब यह जो steering cover है यह भी company fitted नहीं है यह after market है यह हमने बाहर से सेम टू सेम जो टॉप मोडल वाली एल्ट्रोस आती है उसकी तरह ही दिखेगा आपको कहीं से भी stitching में भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है काफी perfect stitch है उसके बाद हमने जो गाड़ी को जितना भी चलाया है उसमें इसका response मुझे काफी अच्छा लगा है जो भी grip वगर है grip म कोई आपको issue face होने वाला नहीं है हॉन की placement हो गई इधर से देख लो यहां से आप easily बजा भी सकते हो तो यह यार मैंने aftermarket लगवाए कई लोग पूछ रहे थे आपको company से मिला है तो नहीं company का नहीं है बट लगता company जैसा है क्योंकि fitment काफी अच्छी हुई है no doubt in that ठीक है त इसके तुरू आप अपनी navigation and वो सारी चीज़ों को access कर पाऊ but the main thing is this कि आपको एक dash cam होना बहुत ज्यादा necessary है आज के time पे Indian roads में बहुत ज्यादा accidents देखने को मिल रहे है आज कल तो यह तो आप बिलकुल मैं recommend करूंगा कि आप इसको लगवा ही लो and एक चीज और मैं आपको सारी चीज़े सिखाती है बहुत सारी चीज़े देती है बट हम इन return nature को क्या दे रहे हैं वो भी हमें देखना पड़ेगा तो आप एक छोटा सा dust भी अपनी कार में रखो ताकि आप निक नैक्स बाहर purchase कर रहे हो तो आप उसको उसमें डाल सको और बाहर का environment को खराब ना कर करता है बस आप जो भी आपका कचड़ा होता है आपका fruity हो गया हम लेस खा रहे हैं रोड में चलते हुए तो वह सारी चीज़े आप इसमें डाल लो घर में आकर करके उसको dispose कर देना बट रोड में गंदगी मत फैलाओ प्लीज मैं यह चीज आप से request कर रहा हूं क्यूंकि नेचर के लिए लोग आजकल कुछ नहीं कर रहे हैं तो इसलिए मैं यह कह रहा हूं एक चीज वो है जो मुझे भी purchase कर रही है तो बस यह सारी चीज़ें है आपको जो necessary है आपकी car में होना जब आप car को purchase करते हो तो यह तो था एक short video जो आपको most needed accessories आपकी car में होनी चाहिए तो वीडियो कैसा लगा आप comment करके मुझे जरूर बता हो और कोई भी doubt होता है तो यह मेरी Instagram आइडिया आप यहाँ पर जाकर के मुझे से पूछ सकते हो तो यह तो था कुछ आज की video में तो मिलते हैं कि इस next video में till then bye bye जाए हैं